हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अक्षय और आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि कम टाइम के अंदर हम अपना ज़्यादा वर्क कैसे करें, बेसिकली हमारा दिन हम प्रोडक्टिव कैसे बनाएं। इस वीडियो में बेसिकली जो भी मैं टिप्स देने वाला हूँ ना, वो मैंने खुद अपने लाइफ में अप्लाई किया है, बहुत से रिजल्ट मिला है, तब जाके मैं आपके साथ ये वीडियो बना रहा हूँ। और हाँ, अगर आपको ये मेरी बुक खरीदनी है नई सोच करके, तो आपको ये अमेजॉन, फ्लिपकार्ट दोनों के ऊपर मिल जाएगी, तो आप इसको ज़रूर खरीद सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि कम टाइम में हम अपना ज़्यादा वर्क कैसे करें। तो पहली बात हमेशा ध्यान रखना, जब भी आप कुछ काम कर रहे हो तो एक ही काम के ऊपर फोकस करना। पता है पहले मैं क्या करता था, बेसिकली अगर मुझे कुछ डिज़ाइन करना है या फिर मुझे कुछ वीडियो भी बनाना है, तो मैं डिज़ाइन करते करते क्या करता था, बैक साइड में जो विंडो होते हैं ना, उसके ऊपर एक मूवी देखता था। मूवी देखना, फिर काम, मूवी, काम, ऐसे करते करते ना मैं सही से काम कर पाता था, ना मैं सही से मूवी देख पाता था। उस चक्कर में दो घंटे की पोस्ट डिज़ाइन करने के लिए मैं पूरा दिन लगा देता था। तो ये गलती है। आपको कोई भी वर्क करना है ना, तो एक टाइम पे एक ही वर्क करिए, दोनों वर्क एक साथ मत करिए। ऐसा करोगे तो वर्क करने के लिए भाई साहब बहुत टाइम लगेगा और इतना सारा वक्त आपका बर्बाद हो जाएगा। ओके, मल्टीटास्किंग आपको नहीं करना है। सेकंड थिंग, आपको हर एक चीज़ का ना टाइम टेबल बनाना है। अब आप बोलोगे टाइम टेबल कैसे बनाएं, हर बार हम टाइम टेबल बनाते हैं तो लेकिन फेल हो जाता है। लेकिन देखो, टाइम टेबल बनाना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखो, जैसे कि आप कॉलेज में जाते होंगे, स्कूल में जाते होंगे, तो हर एक टाइम टेबल फिक्स होता है कि नाइन टू टेन इंग्लिश, फिर इलेवन टू ट्वेल्व किसी और सब्जेक्ट का लेक्चर। और सही लेक्चर इसीलिए हो पाते थे क्योंकि उन्होंने एक टाइम टेबल बनाया था। वैसे ही आपको टाइम टेबल बनाना है कि आज मुझे कौन सा वर्क करना है, इसके बाद मुझे कौन सा वर्क करना है, तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपका टाइम कहाँ पे इन्वेस्ट हो रहा है। जैसे मान के चलो आपको डिजिटल मार्केटिंग सीखनी है, तो टेन टू एलेवन मुझे सोशल मीडिया मार्केटिंग सीखना है, फिर एलेवन टू ट्वेल्व मुझे कुछ और सीखना है, फिर वन टू टू मुझे बेसिकली Website Creation सीखना है। तो ऐसे चीज़ें आपको बेसिकली क्या है, एक टाइम टेबल बनाना पड़ेगा, वरना एक चीज़ को लेके पूरा दिन आपका उसी में ही वेस्ट हो जाएगा। इसलिए हर एक चीज़ का टाइम टेबल बनाओ। मॉर्निंग का टाइम बहुत सही होता है, तो उस, उस टाइम में आप क्या करो, जो हार्ड वर्क है, जो इम्पोर्टेंट वर्क है, वो आप बेसिकली कर सकते हो। ये दो चीज़ें का आपको बहुत सही से ध्यान रखना है। एंड थर्ड चीज़, जो कि आप ऐसे सोचोगे कि कल से ही मैं एकदम प्रोडक्टिव इंसान बन जाऊंगा, तो ऐसे नहीं होगा। धीरे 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 आपको सही चीज़ें करनी पड़ेगी। पहले मैं चार पाँच घंटे भी वर्क नहीं कर पाता था, अब मैं मोर देन सेवन एट आवर्स तक भी वर्क कर लेता हूँ लैपटॉप के ऊपर। ये क्यों? क्यों धीरे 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 मैंने स्टार्ट किया था। पहले एक घंटा स्टार्ट किया वर्क करना, फिर दो घंटे, फिर थ्री तीन घंटे, धीरे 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 प्रोडक्टिविटी जो है ना वो इंक्रीज हो जाती है। एक ही दिन में आप कल से ही ट्वेंटी फोर आवर्स तक काम नहीं कर पाओगे, दस बारह घंटे काम नहीं पर नहीं कर पाओ, पाओगे। इसको बेसिकली क्या करना पड़ेगा, आपके बॉडी को आदत लगानी पड़ेगी। तो ये दो चीज़ें ही आप बहुत मतलब ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखना। पहला कि भैया मल्टीटास्किंग नहीं करना है, एक टाइम में एक ही काम करना है, उसके ऊपर फोकस करना है। सेकंड कि हर एक चीज़ का आपको टाइम टेबल बनाना है। मैं फिर से बता रहा हूँ, टाइम टेबल बहुत सारे लोग नहीं बनाते, इवन मैं भी खुद टाइम टेबल नहीं बनाता। बट जब से मैंने स्टार्ट किया है टाइम टेबल बनाना, हर चीज़ को सिस्टमेटिक वे में लेना कि इस टाइम है तीन घंटे, तो भैया तीन घंटे में मुझे ये वीडियो बना के रेडी करना है, मतलब करना ही है, एक डेडलाइन सेट करनी है। ऐसे करोगे तो बहुत सही आपको रिजल्ट मिलेगा। वरना पहले पहले ऐसा होता था कि भैया क्या टाइम चल रहा है कुछ पता नहीं, ऐसे ही टाइम पास वीडियो बनाते जा रहे हैं, ऐसे ही पोस्ट को डिज़ाइन करते जा रहे हैं, टाइम का अंदाज़ा नहीं, कितने बज रहे हैं कुछ पता नहीं। तो ये चीज़ें बिल्कुल भी मत करो, ऐसा करोगे तो बहुत टाइम आपका वेस्ट हो जाएगा और इतने बड़े टाइम में छोटा सा आपका वर्क हो जाएगा और उसकी कुछ वैल्यू नहीं होगी। इसीलिए जो आज की इस वीडियो में आपको टिप्स दिए ना, इसको ज़रूर फॉलो करना, देखना बहुत सही आपको रिजल्ट मिलेगा। और हाँ, अगर आपको और इसी तरह की वीडियो चाहिए या फिर आपको डिजिटल मार्केटिंग सीखना है तो मुझे यूट्यूब चैनल के ऊपर सब्सक्राइब जरूर करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, या फिर आप मुझे इनबॉक्स में करके भी मैसेज करके भी वो लिंक ले सकते हो यूट्यूब चैनल की। तो thank you.